ये स्टोरी है एक ऐसे कपल की जिन्होंने इंडियन कंजियूमर की डिमांड को समझके एक ऐसी कंपनी की शुरुआत की जिसने इंडियन बेकिंग इंडस्ट्री को बदल दिया ये स्टोरी है हार्वेस्ट गोल्ड की इस कहनी की शुरुआत होती है खोट से वो समय ता 1990 का जबादिल हसन आयटी दिल्ली के केमिकल इंजिनियर और उनकी वाइफ ताप सिद्धी की जो एमियो की एंबिया ग्रेजुएर थी सिंगापूर से इंडिया अपने अंत्रपूनेरियल सपनों को पूरा करने आये इंडिया में वो लोग दिल्ली में रहने लगे सिंगापूर से आये आदिल और ताप को ब्रेट खाने का बहुत शौक था दिल्ली में रहते रहते उन्होंने कई तरह की ब्रेट्स को ट्राइ किया लेकिन उन्हें कोई ब्रेट पसंद नहीं आई ब्रेट की क्वालिटी और टेस्ट दोनों अच्छे नहीं थे कई कमपनिया तो ब्रेट को सिर्फ अच्छा दिखाने के लिए बहुत से खतरना केमिकल मिलाती थी उन्होंने देखा कि लोगों को घंटो बर लाइन में लगके डिलिवरी वैन का इंतिजार करना पड़ता था सिर्फ एक ब्रेड लोफ के लिए उस समय फ्रेश ब्रेड भी बहुत मुश्किल से मिलती थी दिमांड हमेशा हाई होती थी और सप्लाइ के शॉर्टेज होती थी जो लोगों को लो क्वालिटी ब्रेड खरीदें पर मजबूर कर देती थी लोकल ब्रेड बेकरीज भी जादे नहीं हुआ करती थी और मार्किट में ब्रेड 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 जैसी बड़ी बड़ी कमपनियों की मौनोपली थी जो ब्रेड को वैक्स पेपर में रैप करके बेचती थी जिसकी वज़ा से ब्रेड जादा समय तक फ्रेश नहीं रह पाती थी उन्होंने ब्रेड मार्किट में इनी कम्यों को पहचाना और अपने सक्सेस्फुल बिसनस को सेट अप करने के ठान ली वो जानते थे कि ब्रेटानिया और मौडन जैसी बड़ी बड़ी कमपनियों से कम्पीट करना मुश्किल होगा लेकिन कही न कहीं उन्हें इस बात पर भी विश्वास ता कि अगर वो महनेत करते रहे और देश के लोगों के लिए एक हाई क्वालिटी ब्रेड का आप्शन रखे तो वो सेक्सेस्फुल हो सकते हैं जून 1993 भिवाडी राजसान में हार्वेस्ट गोल इंडिया प्राइवेट लिमेटिट कमपनी के शुरुवात की उनकी इनिशल इन्वेस्टमेंट थी एक कड़ोर रुपे जिससे उन्होंने एक मौडरन हाई टेक ब्रेड मैनिफेक्चरिंग यूनिट को सेट अप किया जो एक दिन में 800 ग्राम के 75,000 ब्रेड लोग बना सकती थी उन्होंने दो क्वांटिटी में ब्रेड बनाई एक 800 ग्राम जिसकी प्राइस उन्होंने रखी 13 रुपे और दूसरी 400 ग्राम जिसकी प्राइस थी 7 रुपे इन्वेशन एंड मार्केटिंग शुरुआत से ही हर्वेस्ट कोलन अपना फोकस ब्रेड की क्वालिटी को बढ़ाने में लगा दिया और अपने मैनुफेक्चरिंग स्टेंडर्स को अमेरिकन इंस्टिट्यूट और बेकिंग स्टेंडर्ड के मताबिक रखा उनको अपने एक्सपीरियन से पता था कि वैक्स पेपर रैपिंग से ब्रेड जल्दी खराब हो जाएगी इसलिए उन्होंने एक इनोवेटिव पैकेजिंग को अपनाया और इंडिया में पहली बार सैलोफेन की ट्रांसपेरंट शीट में पैक किया ट्रांसपेरंट होने की वज़ा से कंजूमर अपनी ब्रेड को बिना खोले देख सकते थे शुरुवात में उन्होंने प्रेटैनिया और मॉडरन के डिस्ट्रिब्यूटर के साथ अपनी ब्रेड की सप्लाई की वो दिल्ली के नरूलास के पास भी गए अपनी ब्रेड को काउंटर पर बेचने के लिए और यहां तक कि उन्हेंने हर्वेस्ट गोल की अवेर्नेस और सेल्स को बढ़ाने के लिए ट्रैफिक सिग्नल और डोर टो डोर सेल्स भी की उनकी इस अप्रोच ने काम किया और हर्वेस्ट गोल की सेल्स दिल्ली और NCR रीजन में बहुत जल्दी बढ़ गई और पात साल के अंदर 1998 में हर्वेस्ट गोल का टर्न ओवर 40 करोड तक पहुच गया लेकिन उनकी इस नहीं तरह की अप्रोच को देखके दूसरी चोटी चोटी कमपनीस ने उनके लोगो डिजाइन और यहां तक के नाम को कोपी करना शुरू कर दिया हनी ड्यू गोल्ड, गोल्डन हर्वेस्ट, ताजा गोल्ड जैसे कई चोटी चोटी कमपनी मार्केट में आ गई हाला कि ताब और आदिल को पता था कि उनकी ब्रेट के कॉलिटी सुपीर है लेकिन अब उन्हें कुछ नया करना था, जिससे उनकी ब्रेट घर-घर के नाश्टी की प्लेट तक पौछ सके उनको एक अच्छी मार्केटिंग और डिस्ट्रिब्यूटर्शिप की जरूत थी 1998 में एडवर्टाइजिंग एजेंसी इक्वस रेट सेल के साथ उन्होंने एक फ़नी एड केम्पिंग की शुरुबात की जहां आम कंपनिया ब्रेट में सिर्फ मिल्क कॉंटेंट और सौफनेस की बात करती थी वहीं हार्वेस्ट के 80 और 60 सी सी के प्रिंटिड एड जिसमें कॉमन इशूस पे पैरोडी और कमेंट्स होते जो हाफ इंग्लिश और हाफ पंजामी में होते हार्वेस्ट गोल का ये अड़्वेटाइसिंग स्टाईल इंडियन ब्रेड इंडस्टिरी में बहुत अलग और एट्रेक्टिव था बक्वास अडवर्टाइजिंग फर्स्ट क्लास ब्रेट जैसे एड कैमपेंज ने हार्वेस्ट गोल के नाम को आम जंता की जुबान पर ला दिया था कैमपेंज पूरे एक साल चला और इसकी कॉस्ट थी 27 लाग डिस्ट्रिबिशन जहां दूसरी बड़ी कमपनिया अपने डिस्ट्रिबिशन सिस्टम की वज़ा से फेल हो रही थी वहीं हार्वेस्ट गोल की सक्सेस उनके एकसिडन डिस्ट्रिबिशन सिस्टम की वज़ा से बढ़ने लगी हार्वेस्ट गोल फ्रेश ब्रेड्स को समय पर रिटेल शॉप तक पहुचा के रिटर्न ओर्डर को मिनिमाईज करते थे ब्रेड को सिर्फ एक भिवारी प्लान्ट से सप्लाई किया जाता था क्योंकि ब्रेड की कंजप्शन सुबा और शाम को ज़्यादा होती थी इसलिए वो दिन में दो बैच में ब्रेड को डिस्टिब्यूट करते थे सुबा आठ से दस और शाम चार से साथ डिस्टिबिशन के लिए हार्वेस्ट गोल ट्रक, टेम्पो और साइकल का इस्तमाल करते थी ट्रक और टेम्पो पे हार्वेस्ट गोल के लोगो प्रिंटिट होते थे जो मोबाइल ब्रांडिंग का काम करते थे हार्वेस्ट गोल सन 2000 तक दिल्ली और NCR रीजन में के और्गनाइज ब्रेड प्रोवाईडर थे हार्विस्ट गोल के कॉम्पेटीटर थे ब्रिटेनिया जिनका जाज़तर रेविन्यू बिस्किट प्रोडक्शन से आता था दूसरे थे मॉडरन ब्रेड्स जो तब की हिंदुस्तान लिवर को भी गई थी और कुछ खास परफॉर्म नहीं कर रहे थी तीसरी थी परफेक्ट ब्रेड्स जो दिल्ली हर्याना राजस्तान के प्रीमियम ब्रेड मार्केट के 45% स्टे कंट्रोल करती थी लेकिन हार्विस्ट गोल की इनोवेटिव एप्रोच और एट्रेक्टिव एड़टाइजिंग से वो ग्रो करते गए इसके साथ इंडिया की ब्रेड इंडस्ट्री भी 8% पर एट्रेक्ट से ग्रो करती रही नॉर्मल वाइट ब्रेड के अलावा उन्होंने सैंड्विच ब्रेड, पर्गर बन, ब्राउन ब्रेड, पीजा बेस, सुईट बन, रस्क, मल्टी ग्रेन ब्रेड और रेड़ी रोटी जैसे कई प्रोड़क्ट इंटर्यूस किये 2010 में हार्वेस्ट गोल दिल्ली और NCR के 80% मार्केट को सप्लाई करते थे और कंपनी का नेट टर्न ओवर था 120 कड़ोर रुपे 2017 में मेक्सिको की कमपनी ग्रूपो बिंबो जो दुनिया की सबसे बड़ी बेकिंग इंडिस्ट्री में से एक है करीब 340 कड़ोर रुपे में हार्वेस्ट गोल के 65% कंट्रोलिंग स्टेक्स को खरीद लिया एक इंडर्वी में ताप सिद्धी की अपने स्ट्रगल के बारे में बताते हुए कहती है कि मेरे मूपर लोगों ने दर्वाजे भी बंद किये रीटेलर्स ने मुझे साफ मना कर दिया यहां तक कि मैंने ट्रक पर बैठके अपनी ब्रेड को उनकी मंजिल तक पुचाया आज 28 सल भाद भी हार्वेस्ट गोल का स्वाद लोगों की जुबा पर और नाश्टे की प्लेटो पर है फिर चाहे वो ब्रेड बटर हो या ब्रेड पकोड़े तो यह थी स्टोरी हार्वेस्ट गोल्ड की जिसने थाबित कर दिया कि अगर हम इनोवेशन का सहरा ले और मार्केट की डिमांड को समझ के मेहनत और लगन से काम करते रहे तो सक्सेक्स को हासिल कर सकते हैं अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो के लाइक कीजिए और ऐसी ही और नई वीडियो देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए